हेलो दोस्तों, welcome to the civil services dream channel. दोस्तों, UPSC एस्पिरेंट्स का एक बड़ा सवाल होता है कि उन्हें कितने घंटे पढ़ने चाहिए। तो आइए हम कुछ डिस्कशन करते हैं कि हमें कितने घंटे पढ़ने चाहिए IAS एग्ज़ाम के लिए, हमें IAS क्लियर करने के लिए। दोस्तों, कुछ लोग कहते हैं कि चौदह घंटे पढ़ते हैं, कुछ अठारह घंटे पढ़ते हैं, कोई बीस घंटे पढ़ते हैं, कुछ लोग कहते हैं कि छः घंटे पढ़ते हैं। तो आप अलग-अलग लोगों से बात करेंगे तो वो अपनी अलग-अलग स्ट्रैटेजी बताते हैं, बट आपको कितने घंटे पढ़ने चाहिए उस पर हम आज डिस्कस करेंगे। दोस्तों, पहली बात, सबके अलग होते हैं सर्कमस्टांसेस, एप्टीट्यूड, सिचुएशन, ठीक है। अगर आपको कोई चीज़ दो घंटे में समझ आ रहा है तो ज़रूरी नहीं है कि वो चीज़ आपके बगल वाले को भी दो घंटे में समझ आ जाएगा। किसी को एक चीज़ समझने में चार घंटे लग जाते हैं, किसी को उसी चीज़ को समझने में दो घंटे लग जाते हैं। तो इसमें कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। दूसरी बात ये होती है दोस्तों, कोई वर्किंग है, कोई वर्किंग है, कोई काम कर रहा है, कोई पार्ट टाइम जॉब कर रहा है, कोई फुल टाइम जॉब कर रहा है, कोई बस प्रिपेयर कर रहा है, कोई कम्प्लीटली स्टूडेंट लाइफ में है, तो सबके अपने स्ट्रगल्स हैं। ऐसा नहीं है कि जो स्टूडेंट लाइफ में है उसे बस स्ट्रगल है, जो वर्किंग लाइफ में है उसकी अपनी प्रॉब्लम होती है, जो पार्ट टाइम कर रहा है उसकी अपनी लाइफ अपनी प्रॉब्लम होती है। तो बात है कि कितने घंटे पढ़ाई करनी चाहिए। तो दोस्तों, ये डिपेंड करता है कि आपका डेडिकेशन कितना है UPSC के लिए, ठीक है। अगर आप UPSC का जो पूरा सिलेबस होता है, अगर उसे मानते हैं, मान के चलें टेन मंथ्स का है, तो अगर आप अभी स्टार्ट करते हैं और अगर आप ये सोच के करेंगे कि आपको फर्स्ट अटेम्प्ट में क्लियर करना है, तो आप अच्छे से पोटेंशियल अपना पूरा देंगे और आप बहुत जल्द अपना सिलेबस कंप्लीट कर लेंगे। तो दोस्तों, एवरेज अगर देखा जाए, एवरेज की बात की जाए, अगर आप डेली रूटीन पे, मैं फ़िक्स नहीं बता रही, मैं एक एवरेज बता रही हूँ आपको, अगर आप पाँच घंटे से सात घंटे के बीच में, पाँच से सात जो एवरेज टाइमिंग होती है वो ठीक है कि कुछ लोगों को छः सात घंटे भी लग सकते हैं, कोई पाँच घंटे में भी कंप्लीट कर लेता है। तो ये जो टाइमिंग है इसके हिसाब से अगर आप देखेंगे तो आ, लेकिन दोस्तों यहाँ पे दो इम्पॉर्टेंट डेडिकेशन, कि अगर पाँच घंटे आप पढ़ने बैठ गए तो आपने पूरा अपना हंड्रेड परसेंट दिया। और दोस्तों ये आपने हंड्रेड परसेंट दिया कि नहीं दिया, अब ये कैसे समझ आएगा? तो ये समझ आएगा आपको खुद से, आपकी कॉन्सियंस, आपका इंट्यूशन, आपका इनर वॉइस। जब आप अपने आप से पूछोगे कि आपने क्या कंप्लीट करा, आपने क्या पढ़ा, तो आपको खुद ही पता चल जाएगा। तो आपको किसी और से पूछने की ज़रूरत नहीं है कि मुझे आपको कितने घंटे पढ़ने चाहिए, आपको खुद समझ आ जाएगा कि आप, आपने कितना एफर्ट लगाया है। अगर आप बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा लोग मोटिवेटेड होते हैं, बहुत इमोशनल होते हैं UPSC को लेके, तो वो दस घंटे भी पढ़ेंगे तो उनको बोर नहीं होगा, उनको हेडेक नहीं होगा। लेकिन जो बच्चे प्रेशर में पढ़ रहे हैं, जिनके कुछ लास्ट अटेम्प्ट्स रह गए हैं, तो उनके लिए क्या होता है कि अगर वो दस घंटे पढ़ते हैं तो वो इफ़ेक्टिव नहीं हो पाता है, उसमें से उनका पाँच घंटा ही इफ़ेक्टिव हो पाता है।
दोस्तों, हर इंसान के हर एज ग्रुप के अलग अलग सिचुएशन होते हैं और हर अलग अलग टाइम ड्यूरेशन है। जैसे कि जो अभी नया स्टार्टिंग में तैयारी कर रहा है तो अगर आप बिगनर हो तो दोस्तों आपको छः से सात घंटे भी आप पढ़ लो, सात से आठ घंटे भी पढ़ लो, इवन आप दस घंटे भी पढ़ लो, आपको मज़ा आएगा पढ़ने में, क्योंकि आपके लिए सारी चीज़ें नई हैं, इंटरेस्टिंग लगेगा आपको और आपको पढ़ने का मन करेगा। लेकिन दोस्तों जो ऑलरेडी दो तीन अटैम्प्ट्स दे चुके हैं, उन्होंने ऑलरेडी दो तीन साल की अच्छी तैयारी कर लिए हैं, तो उनके लिए पाँच आवर्स पे अगर वो डेली रूटीनली पढ़ लेते हैं, अपना रिवाइज़ कर लेते हैं, तो उनके लिए वो काफ़ी होता है। ठीक है, तो ये होता है कि जो ऑलरेडी जो प्रिपेयरिंग स्टेज में है और जो अभी प्रिपेयर करने वाले हैं, हर चीज़ पे डिपेंड करता है। इस पर एक चीज़ इंपॉर्टेंट है कि अगर आप पाँच से सात घंटे अगर आप डेली रूटीन में पढ़ते हो, अगर आप वर्किंग हो, नॉन वर्किंग हो, पार्ट टाइम हो, आप कुछ भी हो, आपको कम से कम five hours, minimum five hours तो देने ही है, इससे ज़्यादा आपको दे दो। अब आप कहोगे कि आप भी तो फिक्स टाइम बता रहे हैं कि पाँच घंटे ही पढ़ने चाहिए, क्योंकि दोस्तों इसकी मैं इसीलिए बता रही हूँ क्योंकि इस सिलेबस का डिमांड है ये, ठीक है, इस सिलेबस का डिमांड है। सिलेबस इतना ब्रॉड है कि अगर एवरेज आप एक दिन में पाँच घंटे पढ़ते हैं तो सही तरीके से आपका एक साल में ये पूरा सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा। आइए थोड़ा और डिटेल्स में देखते हैं। दोस्तों अगर हम ये बात करें कि UPSC का सिलेबस जो होता है, इसमें कि क्रक्स क्या होता है, ऑप्शनल सब्जेक्ट होता है, ठीक है। तो दोस्तों अगर ऑप्शनल की बात करें, जीएस तो मान लीजिए ऑप्शनल जीएस मान लो तुम कि जीएस आपका चार महीने में हो गया, फोर मंथ्स में आपका जीएस कंप्लीट हो गया, दो महीने में आपका सी सेट कंप्लीट हो गया। वो तो आपको जब जीएस करेंगे तो सी सेट पैरेलली आपको पढ़ना पड़ेगा, अलग से टाइम नहीं देना है आपको। मैथ्स रीजनिंग साथ साथ हमेशा बनाते रहना है, प्रीवियस ईयर्स पेपर देखते रहना है किस लेवल का सी सेट पूछ रहा है। उसके बाद दोस्तों ऑप्शनल, ऑप्शनल में ये बड़ी प्रॉब्लम होती है कि अगर आपका ग्रेजुएशन उसी सब्जेक्ट से है, जैसे कि पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन, तो अगर आपका पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन से आपने ग्रेजुएशन या मास्टर डिग्री करा है और उसे आपने ऑप्शनल ले लिया, तो ये आपको आपके लिए थोड़ा इजी होगा। मे बी आप इसे तीन महीने या दो महीने में अपना ऑप्शनल बहुत अच्छे से कंप्लीट कर लें। लेकिन दोस्तों अगर आपने आपका ग्रेजुएशन कॉमर्स से रहा है, ठीक है, या फिर बीटेक रहा है और आपने जो अपना ऑप्शनल सब्जेक्ट है उसमें सोशियोलॉजी रखा है, एंथ्रोपोलॉजी रखा है, फिलॉसफी रखा है, तो मिनिमम आपको फोर मंथ्स लगेंगे, फोर मंथ्स मिनिमम लगेंगे। मैक्सिमम में आपको छः मंथ भी लग सकता है, क्योंकि आप फील्ड से अलग हैं तो आपको समझने में और मेंस आंसर राइटिंग के स्टैंडर्ड को मेंटेन करने में और लिखने में दोस्तों मे भी आपको ज़्यादा टाइम लग सकता है, ठीक है। दो साल मतलब एक अच्छी नॉलेज की डिमांड करता है ऑप्शनल सब्जेक्ट। तो मिनिमम चार महीने अगर आप बहुत अच्छे से पढ़ाई करते हैं तो चार महीने में आपका ऑप्शनल कंप्लीट हो जाता है। उसके लिए जिसका बैकग्राउंड नहीं था उस सब्जेक्ट में, तो अगर हम टोटल कैलकुलेशन करते हैं तो दोस्तों हमारा GS four months, optional four months, बहुत बच्चे साथ साथ में कंप्लीट करते हैं, बहुत बच्चे पहले जीएस कंप्लीट करते हैं फिर ऑप्शनल कंप्लीट करते हैं, क्योंकि वो ऑप्शनल को लेके काफ़ी कंफ्यूज रहते हैं। तो दोस्तों आपको, आप कितना भी जल्दी करेंगे, करने की कोशिश करेंगे तो भी आपका एक से डेढ़ साल का टाइम आपकी तैयारी में लग जाता है। आपको चीज़ों को समझने में, आपको ग्रैप करने में और पूरे सिलेबस को हॉलिस्टिकली अपने दिमाग में रखने में, मतलब रिटेन करने में आपको थोड़ा टाइम लग जाता है। तो ये तैयारी अपने आप में एक से डेढ़ साल की तैयारी है। वैसे तो ये तैयारी बहुत बच्चे प्लस टू के बाद लग जाते हैं, बहुत बच्चे ग्रेजुएशन स्टार्टिंग ईयर में लग जाते हैं, लेकिन अगर आप सारी चीज़ें अगर साइडलाइन करके अगर फ्रेश तैयारी करते हैं तो आपको one to one to five, one point five years यानी कि एक से डेढ़ साल आपको आराम से तैयारी में, तैयारी को देना होगा। दोस्तों नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ कि कितने घंटे पढ़ने चाहिए, फिर से अगर मैं इस टॉपिक पे आऊँ तो मैं वही कहूँगी कि अगर आप चाहते हैं कि ये एक साल में आप पूरे सिलेबस को सही तरीके से कंप्लीट करें ताकि आपको कॉन्फिडेंस आपका बिल्ट हो जाए, आपको डर ना लगे कि कोई अगर सामने वाला कुछ ऐसा सवाल पूछ दिया तो ऐसा ना रहे कि आप जवाब देने में काफ़ी इनकेपेबल फील करें, या फिर आप, आप फील करें कि आप तो एकदम बिगनर हैं, आप इतना कुछ पढ़ लिया और आपको आ ही नहीं रहा है। तो दोस्तों आपको इस तरीके से कंप्लीट करना है कि आपका कॉन्फिडेंस बिल्ट हो जाए। तो अगर आपको अपना कॉन्फिडेंस बिल्ड करना है, सिलेबस को अच्छे से देखना है और कम समय में आपको सारी चीज़ें तैयारी करनी, कर लेनी है, तो मिनिमम इफेक्टिव आपको अपना हंड्रेड टू ट्वेंटी परसेंट, मतलब सौ परसेंट नहीं, एक सौ बीस परसेंट आपको एफर्ट लगा के पाँच घंटे से छः घंटे तो आपको कम से कम देने होते हैं। ठीक है, अगर मैं ये कहूँगी कि नहीं, अगर आप दो घंटे अगर रोज़ पढ़ते हैं तो भी आपका क्लियर हो जाएगा। तो ये दोस्तों रिसनली और मैथमेटिकली कैलकुलेशन से देखा जाए तो ये जो है इतने कम टाइम में इतना सिलेबस जो है कवर सही से नहीं हो पाएगा। हाँ, आप पढ़ लेंगे उसे एक बार दो बार भी, अगर मान लो कंप्लीट भी कर लेते हैं सिलेबस। दोस्तों सिलेबस कंप्लीट करना इंपॉर्टेंट नहीं है, इंपॉर्टेंट ये है कि आपके दिमाग में कितना रहता है, आप रिटेन कितना कर पाते हैं, क्योंकि जैसे जैसे पढ़ते जाएंगे आपको सब ठीक लगेगा, आपको सब समझ आएगा, हिस्ट्री इंटरेस्टिंग लगेगी, ज्योग्राफी भी समझ आएगा। लेकिन जब आप सवाल करेंगे तो आप वहाँ पे आपका हाथ नहीं चलेगा, क्योंकि दोस्तों आपने चीज़ों को पढ़ा है, समझा नहीं है, रिटेन नहीं किया है, रिकलेक्ट नहीं किया है। तो इस तरीके से पूरी स्ट्रैटेजी होती है UPSC की। तो आप इस भ्रम में या मिथ्या में ना रहें कि इस टॉपर ने बारह घंटे पढ़े हैं, इसने चौदह घंटे पढ़े हैं, तो आपको भी बीस घंटा पढ़ना पड़ता है। एक IAS को बन, IAS बनने के लिए दोस्तों कुछ डिमांड नहीं है। UPSC ने कभी कोई डिमांड नहीं किया है। UPSC के सवाल का जवाब दे दो, आप बिना पढ़े भी दे दो तो भी आप IAS बन जाएंगे। और दोस्तों यहाँ पे सबसे इम्पॉर्टेंट बात ये है कि हाँ आपको चौदह से अठारह घंटे भी पढ़ना पड़ेगा। आपको कब पढ़ना पड़ेगा? आपको एग्ज़ाम टाइम में पढ़ना पड़ेगा। जैसे कॉलेज टाइम में हम एग्ज़ाम सेमेस्टर के पहले एक दिन पहले, एक रात पहले काफ़ी पढ़ते हैं, तो उसी तरीके से वो तो नेचुरल है, जेन्युइन है, इतना प्रेशर रहता है कि वो रिवीजन करने में उतना टाइम आपको लग ही जाता है। आप पढ़ो या ना पढ़ो, दस से चौदह घंटे आपको लग जाते हैं एग्ज़ाम टाइम में, अठारह घंटे भी लग सकते हैं कि आपको सारी चीज़ें रिवाइज़ करनी होती है। और चूँकि लगातार एग्ज़ाम होता है तो उस उस केस में मेंस के टाइम पे आपको उतना एफर्ट लगाना पड़ता है, उतनी प्रैक्टिस करनी पड़ती है कि आप अठारह घंटे दो ताकि आप अच्छे से आंसर लिख पाओ। तो दोस्तों वो एक्सेप्शनल है, वो एग्ज़ाम टाइम में है और एग्ज़ाम टाइम में सब पढ़ते हैं, बट जनरल लेवल पे अठारह घंटे रोज़ पढ़ना ये काफ़ी फ्रस्ट्रेटिंग हो जाएगा और डिप्रेसिंग भी हो जाएगा। तो इसीलिए आपको आराम से लाइफ को एंजॉय करते हुए और सही तरीके से आप पढ़िए, बहुत ज़्यादा मत पढ़िए, कम पढ़िए, अच्छे से पढ़िए और उसको समझिए और दिमाग में रखिए। तो ये पूरी स्ट्रैटेजी है और कितने घंटे जो हैं उसका एक मैंने सोचा कि एक वीडियो आपके साथ डिस्कस डिस्कस करूँ। दोस्तों ये था, नेक्स्ट लेक्चर में हम और भी कुछ नए वीडियो के साथ आते हैं, कुछ नई इन्फॉर्मेशन लेके और कुछ नए मिथ्या को ब्रेक करने के लिए। तो thank you.